हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे YouTube channel my entertainment में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज मैं फिर हाजिर हूं आप लोग के बीच एक और महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है। यदि आप रेल कर्मचारी हो या रिटायर्ड पर्सन हो तो आप सभी ये गुड न्यूज़ जानकर बहुत ही खुश हो जाओगे। वो गुड न्यूज़ क्या है वो उसका अंदाज़ा आपको हमारे तो वीडियो के टाइटल से लग ही गया होगा। तो इसके बारे में डिटेल से जानने के लिए आपको वीडियो लास्ट तक देखना पड़ेगा, क्योंकि अगर बीच में ही स्किप कर दिया तो फिर आपको ही नुकसान होगा, क्योंकि उसके पूरे डिटेल मैंने वीडियो के लास्ट तक दिया है। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर दबाएं ताकि इसी तरह के इम्पॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ अपने दोस्तों में इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि इस तरह के इम्पॉर्टेंट वीडियो और लोगों के पास भी पहुंच सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पहले जब भी आप यात्रा करने के लिए ई पास या ई PTO apply करते थे तो फॉर्म फिलअप करने के बाद या सबमिट करने के बाद उसे वेरीफाई करने के लिए पास क्लर्क या पीआईए के पास जा भेजना पड़ता था, या वो खुद ही चला जाता था। वो वेरीफाई कर करके देता था, ओके करता था, तब हमारा ई पास या PTO बन पाता था। इस दौरान एक से दो दिन या कभी-कभी तीन से पाँच दिन तक का समय लग जाता था दोस्तों। वो हमारे पास क्लर्क या ई PTO के ऊपर निर्भर करता था। लेकिन अब ऐसा नहीं है। तो दोस्तों, खुशखबरी यही है कि अब ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। अब हैंड टू हैंड आप खुद ही अपना ई पास या ई PTO जारी कर सकते हो। फॉर्म फिलअप करते के साथ ही दोस्तों ये बन के तैयार हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको ई पास या ई PTO जारी करके लाइव प्रूफ इसका डेमो दिखाऊंगा। तो, तो चलिए मैं आप ई पास या ई PTO जारी करके दिखाता हूँ।
इसके लिए दोस्तों हमें गूगल क्रोम में HRMS को लॉगिन करना पड़ेगा। तो जैसे ही HRMS login लिख करके सर्च करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है, ये तो आप लोग को पता ही है। तो और इसे लॉगिन करने से पहले हम लोग इसे क्या करेंगे, वो डेस्कटॉप मोड में ऑन करेंगे ताकि हम सारी डिटेल को अच्छे से आप लोग के बीच दिखा सकें। तो चलिए इसे मैं डेस्कटॉप मोड में पहले कर ले रहा हूँ। चलिए हो गए, हमारे डेस्कटॉप मोड में सेलेक्ट हो गए।
अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें यूज़र नेम पासवर्ड डिटेल भरेंगे। तो दोस्तों यूज़र नेम और पासवर्ड वाला डिटेल ये तो आप लोग को पहले भी मैंने बता चुका है, सॉरी बता दिया है। तो चलिए इसका डिटेल मैं फिल करता हूँ, फिल करके आपको आगे बताता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही हम लोग डिटेल फिल करेंगे उसके बाद ऊपर लेफ़्ट साइड में ये जो एरो का जो सिंबल दिख रहा है इस पर टैप करेंगे तो कुछ इस तरह का आएगा। नीचे में आने पर देखिए सबसे लास्ट में पास वर्जन 3.0 लिखा हुआ, उस पर टैप करेंगे। फिर उसके बाद ऊपर में देखिए अप्लाई फॉर ई पास या ई पी टी ओ है, उस पर टैप करेंगे। तो जैसे ही हम लोग इस पर टैप करते हैं तो दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलता है। तो देखिए यहाँ जो रेड कलर से लिखा हुआ है दोस्तों, यही मेन रूप से हमारा न्यू अपडेट है। तो मैं इसे पढ़ के सुना रहा हूँ कि लिखा हुआ है, जनरेट बटन क्लिक करने पर Pass/PTO आवेदन पास क्लर्क या पास जारी करने वाले प्राधिकारी को नहीं भेजा जाएगा और पास स्वतः रूप से या तुरंत उत्पन्न हो जाएगा। कृपया आवेदन करने से पहले विवरण सावधान सावधानीपूर्वक पढ़ें या भरें। तो दोस्तों अब मैं सेलेक्ट पास या PTO पे टैप करूँगा ताकि तो मैं यहाँ पे PTO ऑर्डर कर रहा हूँ, आपको लाइव दिखाऊंगा। तो जैसे ही मैं इस पर टैप करता हूँ तो देखिए मेरा 2022 का ही अभी एक फुल सेट और दो हाफ सेट बचा हुआ है। तो मैं इसी में से एक हाफ सेट आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो मैं इसे अप्लाई कर रहा हूँ। जैसे ही अप्लाई पर टैप करेंगे तो हमारा कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलता है। इसमें फ्रॉम स्टेशन यानी कहाँ से कहाँ तक का ट्रेन लेना है, तो उसके अकॉर्डिंग मैं फिल कर रहा हूँ। तो मैंने भोपाल जंक्शन से रेवाड़ी का फिल किया है। रूट स्टेशन में ये एन डी एल एस डाला है बीच में। तो दोस्तों इस तरह का फिल करने के बाद आप एक बार सारा पीछे देख लियो कि हाँ मैंने जो भरा है वो सही है गलत है, क्योंकि एक ये दोस्तों अब ये नहीं है कि वहाँ आप बीच में ये पास कलर को जाके आप बोल भी सकते हो कि मैंने गलत भर दिया या वो चेक करेगा। ये अब आपको तय करना है कि आपने सही भरा है या गलत भरा है दोस्तों। तो अब इसमें आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि अगर आपने गलत भर दिया तो आपका पास या PTO बेकार चला जाएगा। तो ये डिटेल अब आपको गौर से भरना है। तो दोस्तों अब फिर इसके बाद मैं यहाँ पे फैमिली को टिक करूँगा। उसके बाद जैसे ही टिक करने के बाद मैं नीचे जाएंगे तो नीचे आने के बाद देखिए ये फिर से वही वो आ गया जो मैंने आपको पहले पढ़ के दिखाया था।
आप इसे एक बार फिर से अच्छे से पढ़ लीजिए, वेरीफाई कर लीजिए। इसके बाद क्या अब इसके और नीचे आएंगे तो देखिए, पढ़ने के बाद हम लोग जब नीचे आएंगे तो यहाँ देखिए, पहले क्या होता था कि save as draft and submit का ऑप्शन आता था, सबमिट फॉर पास कलर। लेकिन अब यहाँ क्या आ रहा है, प्रीव्यू एंड जनरेट पास, यानी आप एक बार इसे प्रीव्यू कर लें, चेक कर लें कि सही है या गलत, मैंने जो भरा है वो सही है या कुछ त्रुटि है। तो या तो फिर आप जैसे ही इस पर टैप करोगे प्रीव्यू एंड जनरेट पास पे, तो एक बार ये प्रीव्यू के लिए ले जाएगा। देखिए प्रीव्यू पास एप्लीकेशन पे ले गया है। फिर यहाँ भर, फिर ये पढ़ने के लिए भी है, देखिए आप पढ़ सकते हैं। Please preview the pass being issue and issued and go to the bottom of the page to submit the same. यदि आपका ये सही है, प्रीव्यू कर लिया है, कोई इशू नहीं है, तो फिर आप नीचे बॉटम में जाइए और वहाँ पे सबमिट पे टैप करिए। इसमें और भी कुछ है, जैसे लिखा हुआ है कि check the pass expiry date, expiry date को भी ज़रूर आप चेक कर लें, या उस किलोमीटर को भी, टोटल किलोमीटर को भी तय, तय कर लें जो, जो हम वो ट्रेन से यात्रा करने के दौरान दूरी तय करते हैं। तो दोस्तों चलिए अब मैं इसको प्रीव्यू करता हूँ। प्रीव्यू करने के बाद दोस्तों जैसे ही प्रीव्यू करने के बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर डिक्लेरेशन भरना है, इस पर टैप करेंगे। जैसे ही इस पर टैप करेंगे कि उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ नीचे में दो ऑप्शन हमारे शो हो रहे हैं। दो इसमें से है, एक जनरेट पास और दूसरा है एडिट एप्लीकेशन। अगर आपको कुछ, आपको प्रीव्यू करने में कुछ अगर लग रहा है कि हमने कुछ गलत भर दिया है तो एडिट एप्लीकेशन पे जाके टैप कर सक करके फिर से आप सही सुधार कर सकते हो। अगर आपका सब कुछ सही है तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, जनरेट पास पे आएंगे। तो दोस्तों अब मैं इसे जनरेट पास कर रहा हूँ। जैसे ही मैं इस जनरेट पे क्लिक किया, कुछ इस तरह का इंटरफेस आया, pass will be issued instantly and automatically. और नीचे देखिए यहाँ मेरा रूट जर्नी भी दिखा रहा है और पास वैलिड कब तक है ये भी शो कर रहा है। उसके बाद ऊपर में देखिए ये लिखा हुआ भी है कि ये इंस्टेंटली तुरंत जनरेट हो जाएगा। जैसे ही आप इस पर येस पे टैप करोगे तो तुरंत हमारा पास जनरेट हो जाएगा। देखिए मैंने टैप किया, ये जनरेट हो गया। हमारा पास यूपीएन नंबर और यूपीएन कोड जो पास क्लर्क जब ओके करता था उसके बाद आता था, अभी मेरे जस्ट देखिए तुरंत आ गया दोस्तों मेरे मोबाइल पे।
आपको किसी से अब टाइम लेने की ज़रूरत नहीं है, ये आप अपने मोबाइल पे कुछ ही क्षण में इसे आप कर सकते हो। तो दोस्तों मैंने आपको इसका लाइव प्रूफ भी दिखा दिया। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताएं। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिए। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।